Hello friends, most welcome. आज आप मेरे साथ अड़तीस इंच बोट नेक ब्लाउज़ की कटिंग और स्टिचिंग देखने वाले हैं। वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक और शेयर कर दीजिए। और आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। तो ये मेरे पास फैब्रिक है, लाइनिंग है और ये नाप लिख रखा है मैंने। इस नाप से हमें ब्लाउज़ की कटिंग करनी है। लंबाई हमें बनानी है साढ़े तेरह इंच, चेस्ट है हमारा थर्टी एट, कमर है हमारी थर्टी थ्री, शोल्डर है फिफ्टीन इंच, स्लीव की जो लेंथ है वो है फाइव और जो उसकी गोलाई है वो है ट्वेल्व एंड हाफ। गला हमें बनाना है आगे से साढ़े छः और पीछे से मैंने आपको पहले ही बताया बॉट नेक बनाना है हमें। तो इस नाप से हमें अपने ब्लाउज़ की कटिंग करनी है। तो सबसे पहले हम काटेंगे अस्तर। तो अस्तर को मैंने डबल फोल्ड कर लिया है, ये देखिए किन्नौर की साइड है। अब यहाँ पर हम सबसे पहले देख लेंगे लंबाई। तो यहाँ हमें लंबाई बनानी है साढ़े तेरह इंच, यानी कि एक इंच हम इसको ज़्यादा लेंगे, साढ़े चौदह इंच। अब देखिए मैंने इसको डबल फोल्ड कितने में किया है, ये मैंने डबल फोल्ड किया है ग्यारह इंच में, यानी कि साढ़े नौ हमारा वन फोर्थ चेस्ट है और डेढ़ इंच का मैंने मार्जिन जोड़कर इसको डबल फोल्ड कर लिया है। उसके बाद हम आ जाते हैं शोल्डर पर। तो शोल्डर है हमारा पंद्रह इंच और क्योंकि हम बोट नेक बना रहे हैं तो हमें ना कुछ ऐड करना है ना कुछ लेस करना है, उसका हाफ ले लेंगे साढ़े सात inch. Arm hole simple blouse होता है जिसमें डीप नेक है तो वहाँ हम छः ले लेते हैं लगभग, और यहाँ पे मैं ले रही हूँ सात इंच और उसके बाद आप अपने नाप के अकॉर्डिंग इसे थोड़ा सा कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और ये हमने अंदर के साइड में ले लिया इसको पौन इंच तक। और देखिए हमारा चेस्ट है थर्टी एट, यानी वन फोर्थ हो जाता है हमारे पास साढ़े नौ इंच, और ये डेढ़ इंच जो है ये हो जाएगा हमारा सिलाई वाला मार्जिन। अब हमें चेस्ट और कमर में क्योंकि ज़्यादा फ़र्क नहीं है, सिर्फ पाँच इंच का फ़र्क है, तो हमें कोई शेप नहीं कटिंग करनी है, यहाँ पर सीधा ही रखना है इसको, क्योंकि बीच में डाट आएगी उससे जो पाँच इंच है वो कवर हो जाएगा। और ये दे देंगे हम आर्म होल को गोलाई। गले की चौड़ाई चार इंच ले रही हूँ मैं, चार से सवा चार इंच के बीच में ले सकते हैं। और नीचे से मैंने इसको रखा है तीन इंच। ये बॉट नेक है, लेकिन जो बॉट नेक का शेप है वो आएगा डिज़ाइन बनाने से, क्योंकि ये डिज़ाइनर ब्लाउज है, तो एक बार हम इसमें गले की कटिंग देंगे। तो यहाँ पर हमें जो है मटका शेप ड्रॉ करना है और मैंने आपको पहले ही कहा है कि यहाँ पर हमें गला कटिंग करना है, जो डिज़ाइन बनाएंगे उससे हमारा बॉट नेक बनेगा और वो इस तरह से तीन इंच होगा।
हाफ इंच हमें शोल्डर डाउन करना है और इसी तरह से पीछे डाट का निशान आप लगा सकते हैं। अब मैंने वापस से इसे डबल फोल्ड किया है कपड़े को और आगे का हिस्सा हमें लेना है। तो पीछे का लिया था हमने साढ़े चौदह इंच और आगे हम लेंगे दो इंच ज़्यादा, क्योंकि काफ़ी सारे सिलाई मार्जिन आएंगे बेल्ट जोड़ने में, टक्स वगैरह डाट लगाने में, तो हमें दो इंच एक्स्ट्रा लेना होगा। और यहाँ पे छोड़ना है हमें आधा इंच और उसके बाद अपना शोल्डर लेना है साढ़े सात इंच, जो हमने पीछे वाले हिस्से में लिया था। आर्म होल जो है वो लेंगे हम, जो पीछे वाला लिया था हमने उससे आधा इंच ज़्यादा, क्योंकि आर्म होल पर एक डाट आएगी। और ये क्योंकि बोट नेक है तो यहाँ पर हम इस आर्म होल को एक इंच अंदर के साइड में लेंगे। अब देखिए चेस्ट साढ़े नौ है हमारा, वन फोर्थ, ये हाफ इंच अगर आप छोड़ दें तो साढ़े नौ ले लें और अगर पूरा लेते हैं तो दस इंच ले लें। और ये डेढ़ इंच का हमारा सिलाई मार्जिन। सेम प्रोसेस नीचे के लिए भी, क्योंकि हमने पीछे भी कम नहीं किया था। और ये हो जाएगी हमारी आर्म होल की गोलाई। अब यहाँ पर हमें आधा इंच छोड़कर चार इंच लेना है अपने गले की चौड़ाई और साढ़े छः इंच हमें बनाना है, तो ये ले लेंगे हम सात इंच। और यहाँ से हम करेंगे बेल्ट अलग, जो कि मैं कर रही हूँ साढ़े तेरह इंच पर। यहाँ पे पौन इंच हो जाएगा बेल्ट का तिकोना हिस्सा। तो ये दोनों हमने काट लिए हैं। अब हमें यहाँ पर बेल्ट में से एक इंच कम कर लेना है और ये हाफ इंच है हमारा हुक पट्टी वाला मार्जिन। उसके बाद हमें डाट का निशान लगाना है अपने चेस्ट का दसवां हिस्सा, यानी कि अड़तीस इंच है तो तीन पॉइंट आठ या यूँ कह लें कि पौने चार इंच पे हमें ये निशान लगाना है। उससे जस्ट एक इंच ऊपर आप एकदम सीधी लाइन खींच लें।
और इसी सीधी लाइन पे एक डाट हो जाएगी हुक पट्टी की तरफ से, जो मैं ले रही हूँ ढाई इंच। और यहाँ पर डेढ़ इंच के दूरी से ये हमारी तीसरी डाट हो जाएगी साइड फिटिंग की तरफ से, और इसको हमने सीधी लाइन पे हाफ इंच नीचे ले लिया है। और आर्म होल पर चार इंच पर और ये डेढ़ इंच की दूरी पर ये हो जाएगी हमारी चौथी डाट। अब देखिए आस्तीन की लंबाई है हमारी पाँच और उसकी जो गोलाई है वो है साढ़े बारह इंच। तो पहले हमने कपड़े को डबल फोल्ड किया है छः इंच में और उसको हम एक बार और फोल्ड कर लेंगे, यानी कि चार फोल्ड करना है हमें। अब देखिए लंबाई हमने ली है छः इंच और उसके सेंटर में हमने तीन इंच पर एक और निशान लगा लिया है। अब हमारी जो आगे की गोलाई है वो है साढ़े बारह यानी कि सवा छः इंच। तो ये जो तीन इंच पर हमने लाइन खींची थी यहाँ पर हमारा एक इंच ज़्यादा होना चाहिए, यानी कि सवा सात इंच। और ब्लाउज में जो मार्जिन हमने रखा है डेढ़ इंच का, वही स्लीव में भी रखना है। तो ये डेढ़ इंच रख लिया हमने और उसके बाद ये गोलाई देनी है हमें, यहाँ पर लाकर मिलानी है। अब देखिए दो हिस्सों की गोलाई देनी है हमें जो आगे की साइड में रहेंगे। अभी हमारा अस्तर कट गया है। अब हम पीस पर रखकर इसकी कटिंग करेंगे। आप जब भी ऊपर ब्लाउज पीस कटिंग करें तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखें, क्योंकि कई बार पतला कपड़ा होता है तो वो आगे पीछे हो सकता है। तो पीस में जैसे बॉर्डर था तो जहाँ जहाँ हमें बॉर्डर लेना है पहले वो हिस्से हम कटिंग कर लेंगे। जैसे पीछे ले लिया हमने और स्लीव पर ले लिया है।
तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप आसानी के साथ ब्लाउज़ की कटिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, पसंद आए तो ज़रूर लाइक और शेयर कर दीजिए। और आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.